Lab test report के साथ आज हम रिव्यू करने वाले हैं नेकप्रो के वे प्लेटिनम को। आज की वीडियो में अगेन हम एक प्रोटीन सप्लीमेंट को रिव्यू करने वाले हैं। प्रोडक्ट है आज हमारे पास नेकप्रो का whey platinum. Basically Nakpro company का वे प्रोटीन आइसोलेट है। वन के जी की पैकिंग है मेरे पास और रो प्रोटीन है, यानी कि कोई फ्लेवर नहीं है इसके अंदर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस प्रोडक्ट की पैकिंग के बारे में, इसकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में, इसके अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में, इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, इसके फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में, इसकी सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में, इसकी मिक्सिबिलिटी टेस्ट प्राइस के बारे में और बात करने वाले हैं इसकी lab test report के बारे में। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं इस प्रोडक्ट की पैकिंग से। तो पैकिंग के लिए नेकप्रो ने एक मीडियम सी क्वालिटी का प्लास्टिक इस्तेमाल किया है। प्रोडक्ट की जो पैकिंग है बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी की नहीं है, वैसे लो क्वालिटी की भी नहीं बोली जा सकती है, एक मीडियम सी क्वालिटी की पैकिंग है। वैसे प्रोडक्ट की जो सील है वो काफ़ी अच्छी है, जो कि आसानी से खोली जा सकती है, आसानी से बंद की जा सकती है। प्रोडक्ट की जो सील है वो बंद करने के बाद काफ़ी टाइट रहती है, जिससे कि आपका जो प्रोडक्ट है वो मॉइस्चर नहीं पकड़ता है। अगर आप लंबे समय तक प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते हैं तो प्रोडक्ट के ख़राब होने का कोई इशू नहीं होने वाला है। प्रोडक्ट के सामने एक स्कैन कोड दिया गया है, जिसे आप स्कैन करके पता लगा सकते हैं कि आपके पास जो प्रोडक्ट पहुंचा है वो ओरिजिनल पहुंचा है या नहीं। बात हो गई प्रोडक्ट की पैकिंग की। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन में कंपनी ने लिखा है कि इसकी वन के जी की पैकिंग के अंदर आपको थर्टी सर्विंग मिलेगी। एक सर्विंग का साइज़ है thirty three gram. Thirty three gram के एक स्कूप के अंदर आपको twenty nine point seven zero gram protein मिलेगा, 0.83 ग्राम आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे और 0.10 ग्राम आपको इसके अंदर फैट्स मिलेंगे। फैट और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा एक ग्राम से कम है, आप इसे ना के बराबर ही मान सकते हैं। प्रोटीन की बात करें तो एक स्कूप के अंदर है 29.70 ग्राम, जो कि हो जाता है 90 परसेंट, जो कि काफ़ी अच्छी मात्रा के अंदर लगता है। लेकिन लगने से क्या होता है, 90 परसेंट प्रोटीन नहीं है इसके अंदर, क्योंकि जो प्रोटीन लिखा है प्रोडक्ट के ऊपर वो लिखा है ड्राई बेसिस पर। हमें जो प्रोटीन मिलता है वो मिलता है एज इज बेसिस पर। अब ड्राई बेसिस और एज इज बेसिस क्या होता है, ये काफ़ी सारी वीडियोस में पहले मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, लेकिन फिर एक बार आपको बता देता हूँ।
कि जो ड्राई बेसिस पर प्रोटीन कंटेंट मेज़र किया जाता है वो मॉइस्चर कंटेंट को अलग निकाल कर मेज़र किया जाता है और एज इज़ बेसिस पर जो हमें मिलता है वो मॉइस्चर कंटेंट के साथ मेज़र किया जाता है। तो ड्राई बेसिस पर जो प्रोटीन कंटेंट आता है वो एज इज़ बेसिस से चार पाँच परसेंट ज़्यादा आता है, क्योंकि उसमें जो मॉइस्चर कंटेंट है वो अलग निकाल कर मेज़र किया गया होता है। तो सिंपल सी बात यह है कि अगर आपको ड्राई बेसिस पर कंपनी प्रोटीन लिख कर दे रही है 29.70 ग्राम, तो एज इज़ बेसिस पर इस पर 4-5 परसेंट कम हो जाएगा, यानी कि इसके अंदर 28 ग्राम के अराउंड कुछ प्रोटीन होना चाहिए। अगर एक्चुअल में जितना प्रोटीन हमें मिल रहा है वो कंपनी अगर मेंशन करके देती तो उन्हें 28 ग्राम के अराउंड कुछ नंबर मेंशन करके देना पड़ता। बस इतनी बात समझ लीजिए आप। बात हो गई प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल कंपनी ने 100 ग्राम की तो दी हुई है, लेकिन एक स्कूप की अमीनो एसिड प्रोफाइल नहीं दी है। 100 ग्राम की जो अमीनो एसिड प्रोफाइल दी गई है वो इसके प्रोटीन कंटेंट को मैच भी करती है, यानी कि जो अमीनो एसिड प्रोफाइल दी गई है वो बेसिकली ठीक है, लेकिन मुझे जो एक स्कूप की अमीनो एसिड प्रोफाइल दी हो वो ज़्यादा बेटर लगती है, जिससे कि हम हर एक अमीनो एसिड की मात्रा पर स्कूप के अंदर अलग-अलग मेज़र कर सकते हैं, देख सकते हैं कि एक स्कूप में कौन सा अमीनो एसिड कितनी मात्रा के अंदर है, तो वो मुझे ज़्यादा बेटर लगती है। तो कंपनी को वो मेंशन कर देनी चाहिए थी। वैसे कंपनी ने 100 ग्राम की दी है, वो ठीक है, एक स्कूप की दे देनी चाहिए थी, बस इतनी सी बात है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो इंग्रेडिएंट्स की जो लिस्ट है उसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं है इस प्रोडक्ट के अंदर, सिंपल एक ही इंग्रेडिएंट है, वो है इंस्टेंटाइज वे प्रोटीन आइसोलेट, यानी कि प्योर मिल्क से बना हुआ वे प्रोटीन पाउडर मिल रहा है आपको। ना कोई शुगर डाली गई है इसके अंदर, ना कोई और चीज़ डाली गई है, जस्ट आपको वे प्रोटीन पाउडर मिल रहा है और कोई इंग्रेडिएंट है ही नहीं इसके अंदर। बात हो गई प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। तो फिल्ट्रेशन मेथड कंपनी ने लिखा है कि इसका फिल्ट्रेशन मेथड है क्रॉस फ्लो फिल्ट्रेशन, जो कि एक नेचुरल फिल्ट्रेशन मेथड है वे प्रोटीन को निकालने का, जो कि एक प्लस पॉइंट बोला जा सकता है इस प्रोडक्ट का, यानी कि नेचुरली फिल्टर्ड प्रोटीन मिल रहा है हमको। बात हो गई फिल्ट्रेशन मेथड की। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में। तो कंपनी ने लिखा है कि इसका एक हिपिंग स्कूप जो होगा वो होगा 33 ग्राम का। जब मैंने अपने किचन वेइंग स्केल के ऊपर इसे चेक किया तो इसका एक हिपिंग स्कूप 30 ग्राम के अराउंड हो गया। मैंने उस हिपिंग स्कूप को काफ़ी अच्छे से फिल किया हुआ था, फिर भी वो 30 ग्राम के अराउंड हो गया।
अगर आप 33 ग्राम का स्कूप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको हिपिंग स्कूप को बहुत ज़्यादा अच्छे से फिल करना पड़ेगा। उसकी जो हिपिंग की जो चोटी है उसको बहुत अच्छे से ऊपर निकालना पड़ेगा, तब शायद वो 33 ग्राम का स्कूप हो जाए। बात होगी सर्विंग साइज़ एक्यूरेसी के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी के बारे में। तो प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। 15-20 सेकंड के अंदर ये प्रोडक्ट जो है, ये प्रोटीन पाउडर जो है वो पानी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाता है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के टेस्ट के बारे में तो रो प्रोटीन है मेरे पास, कोई फ्लेवर तो है नहीं। तो रो प्रोटीन का जो टेस्ट होता है वो होता है, रो वे प्रोटीन का जो टेस्ट होता है वो होता है दूध जैसा। आप गाय का दूध लगा लीजिए या भैंस का दूध लगा लीजिए, वैसा कुछ टेस्ट होता है। तो मुझे इस प्रोडक्ट का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि मुझे दूध का जो टेस्ट है वो अच्छा लगता है। शायद इसीलिए मुझे इस प्रोडक्ट का जो टेस्ट है वो अच्छा लगा। अगर किसी को दूध का टेस्ट पसंद नहीं है या एक फीका सा जो टेस्ट होता है वो पसंद नहीं है तो शायद आपको इसका टेस्ट पसंद ना आए। मुझे तो इस प्रोडक्ट का जो टेस्ट है वो ठीक लगा। बात हो गई प्रोडक्ट के टेस्ट की। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में। तो करंटली आपको इसकी वन के जी की पैकिंग इनकी वेबसाइट पे मिल जाती है लगभग साढ़े उन्नीस सौ रुपये के अंदर। साढ़े उन्नीस सौ रुपये के अंदर आपको इसकी थर्टी सर्विंग मिलती है, यानी कि एक सर्विंग का प्राइस पड़ता है लगभग sixty four rupees. Sixty four rupees में अगर आपको ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन ग्राम के अराउंड प्रोटीन मिलता है तो एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस पड़ जाता है लगभग सवा दो रुपये के अराउंड। तो करंट मार्केट के हिसाब से मैं बोलूँगा कि इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो एवरेज है, ना बहुत ज़्यादा सस्ता है ना बहुत ज़्यादा महंगा है। कुछ कंपनियां एक ग्राम प्रोटीन दो रुपये में भी सेल कर रही हैं, कुछ कंपनियां एक ग्राम प्रोटीन का जो प्राइस है वो ढाई रुपये भी लगा रही है। तो इसके एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस सवा दो रुपये के अराउंड आ रहा है। तो करंट मार्केट के हिसाब से इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो एवरेज है, ना ज़्यादा महंगा है ना ज़्यादा सस्ता है। बात हो गई प्रोडक्ट के प्राइस की। अब लास्ट में बात करते हैं इस प्रोडक्ट की lab test report की। देखते हैं कि इसके lab test report कैसे आई है। तो मैंने इसकी lab test report करवाई है एक N A B L accredited laboratory से। तो कंपनी ने लिखा है कि इसके 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 29.7 ग्राम प्रोटीन मिलता है ड्राई बेसिस पर, यानी कि 100 ग्राम के अंदर कंपनी बोल रही है कि आपको 90% प्रोटीन मिलेगा ड्राई बेसिस पर। अगर हम कंपनी के प्रोटीन कंटेंट को एज इज बेसिस पर कन्वर्ट कर लें, 4-5% मॉइस्चर लगाकर, तो कंपनी के अनुसार इसमें 28 ग्राम के अराउंड तो कुछ प्रोटीन होना चाहिए।
मेरी lab test report में रिजल्ट्स आए हैं कि इसके 100 ग्राम के अंदर आपको 77.81 परसेंट ही प्रोटीन मिल रहा है, यानी कि 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 25.6 ग्राम ही प्रोटीन मिल रहा है एज इस बेसिस पर। मेरी lab test report के रिजल्ट्स को अगर हम ड्राई बेसिस पर कन्वर्ट कर लें 4-5 परसेंट मॉइस्चर लगाकर, तो मेरी lab test report के अनुसार इसके अंदर प्रोटीन कंटेंट जो होना चाहिए वो 27 ग्राम के अराउंड होना चाहिए ड्राई बेसिस पर। तो ले देकर बात यह है कि आप इसे ड्राई बेसिस पर मान लीजिए या एज इज बेसिस पर मान लीजिए, जितना कंपनी ने लिखा है उससे लगभग ढाई ग्राम प्रोटीन कम है पर स्कूप के अंदर। तो ये इस प्रोडक्ट की lab test report है, ये इसका प्रोटीन कंटेंट है, ये इसके रिजल्ट्स हैं, रिपोर्ट आपके सामने है, रिजल्ट्स आपके सामने है। तो ये सारी डिटेल्स थी इस प्रोडक्ट के बारे में, ये मेरी राय थी इस प्रोडक्ट के बारे में। मुझे जैसा प्रोडक्ट लगा हमेशा की तरह मैंने आपको बता दिया है। प्रोडक्ट की पैकिंग से लेके lab test report सब कुछ आपके सामने रख दिया है। दो चीज़ें जो अभी तक मैंने आपको नहीं बताई है, जो जनरली मैं अपनी वीडियो के अंदर और शेयर करता हूँ, वो दो चीज़ें हैं इस प्रोडक्ट के ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल्स। तो इस वीडियो को थोड़ा शॉर्ट रखने के लिए आ, मैंने ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल्स नहीं शेयर की। अगर आप ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग के बारे में भी जानना चाहते हैं तो मैंने nakpro whey gold का रिव्यू किया था कुछ दिन पहले, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा उस वीडियो का। तो ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग के डिटेल्स आप उस वीडियो में जाके देख सकते हैं। बाकी सारी डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर कर ही दी है। सारी डिटेल्स देखने के बाद अगर आपको ये प्रोडक्ट ठीक लगता है तो आप इनकी वेबसाइट से जाके परचेज़ कर सकते हैं। अगर नहीं परचेज़ करना चाहते तो वो भी आपकी चॉइस है, आपका डिसीज़न है। मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। मैं हमेशा की तरह वही दो लाइनें बोल दूंगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको किसी और प्रोटीन सप्लीमेंट का रिव्यू चाहिए तो उसका नाम आप कमेंट में बता दीजिएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.